अब आपको हमारा शाही बाज़ार इतना पसंद आ ही गया है तो चलिए इसका लेटेस्ट एक और पार्ट भी देख ही लेते हैं। सो कल मैंने आपके साथ शेयर किया था DARYAGANJ DELHI MARKET का पार्ट टू और आज इसका एक और पार्ट मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ, लेकिन इसका लेन बिल्कुल अलग रहेगा। तो जिन्होंने भी इसका पार्ट वन और पार्ट टू नहीं देखे हैं कमेंट करके ज़रूर बता दीजिएगा। आज के व्लॉग में भी एक से बढ़कर एक डिज़ाइनर कलेक्शन मैं आपको दिखाऊंगी और लोकेशन भी साथ साथ में समझा रही हूँ, तो प्लीज़ व्लॉग को अंत तक ज़रूर देखना। बहुत सारी काम की चीज़ें आपको इस मार्केट में मिल जाएंगी, मतलब आपका एक विज़िट यहाँ पर ना आपका दिन बना देगा। यहाँ पहुँचने के लिए दिल्ली गेट का मेट्रो स्टेशन सबसे नियरेस्ट है, उसके गेट नंबर तीन से आपको एग्जिट करना है और आगे रिक्शा लेके मार्केट में पहुँच जाना है। वो मैं वीडियो में आगे आपको बता ही दूंगी, हर चीज़ के प्राइस बताऊंगी, बच्चों के कपड़े, होम डेकोर, सब कुछ यहाँ पर आपको ए टू ज़ी मिल जाता है। तो कल इंद्रलोक मार्केट में कौन-कौन विजिट करेगा कमेंट करके ज़रूर बता देना। और आप लोग काफ़ी ज़्यादा डिमांड कर रहे थे पाकिस्तानी लॉन कॉटन सूट्स की, तो वो भी मैंने कवर कर लिए हैं, जल्दी आपके साथ में शेयर करूँगी, जहाँ पर आप ऑनलाइन भी ख़रीद सकोगे सीओडी की फैसिलिटी के साथ में। तो आज का वीडियो अच्छा लगे कमेंट करके ज़रूर बताना और आपको किस चीज़ का व्लॉग देखना है ये भी कमेंट करिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर आप दिल्ली की बेस्ट मार्केट्स और बेस्ट बजट शॉप्स के बिल्कुल लेटेस्ट वीडियोस देखना चाहते हैं तो मेरा यानी आद्या का चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन ऑन करना ना भूलें। तो आपको यहाँ पहुँचने के लिए दिल्ली गेट के मेट्रो स्टेशन गेट नंबर तीन से एग्जिट करना है। देखो आप सामने देख सकते हो, आपको शंकर जी की मूर्ति नज़र आ रही होगी। तो मेट्रो स्टेशन से एग्जिट करते ही ले लेना रिक्शा और शंकर जी की मूर्ति के बिल्कुल बगल से ये रिक्शा आपको अंदर अंदर ले जाएगा। मुश्किल से दो तीन मिनट का रास्ता है। आप वैसे पैदल भी जा सकते हो, लेकिन पहली बार जा रहे हो तो रिक्शा ले लेना। सामने अगर आप देख रहे हो तो दिल्ली गेट काफ़ी पुराना सा मॉन्यूमेंट भी सामने आपको नज़र आ रहा होगा। तो ये आसपास की लोकेशन है। देखो मूर्ति के बिल्कुल बगल में गली जा रही है, इसमें आपको एंटर कर जाना है रिक्शा लेकर। और रिक्शे वाले को बोलना है कि हमें तिराहा जाना है। तिराहा कह दो या आप चितली कबर कह दो, खजूर वाली मस्जिद, कुछ भी बोल दो, आपको अल्टीमेटली इस वाले एरिया में उतर जाना है। यहाँ पर उतरते ही ना सबसे टॉप पर आपको एक पीपल का पेड़ दिखेगा। सामने आपको यहाँ पे थम्स अप का ऐड दिख रहा होगा। थम्स अप का ऐड देख रहे हो ना आप, तो जिस तरफ थम्स अप का ऐड है यहीं पर कॉर्नर पे सबसे पहले आपको ये क्रॉकरी वाले भैया मिलेंगे, उनके सामने कश्मीरी कलेक्शन वाले भैया मिलेंगे। तो इन दोनों का ही बहुत धांसू प्राइजेस और कलेक्शन रहता है और सेवन डेज़ ये शॉप लगाते हैं, आप इनसे ख़रीदारी कर सकते हो। यहाँ पर आपको घर गृहस्थी का काफ़ी अच्छा आइटम और क्या कहना चाहिए, मतलब टॉप क्लास का जिसको कहते हैं ना, वो मिलता है और प्राइजेस भी भैया के काफ़ी जेन्युइन होते हैं। इस मार्केट के पिछले दो पार्ट्स मैं ऑलरेडी आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ और इसके बावजूद मैं कह रही हूँ आपको कि अभी भी ये मार्केट मैंने आपको फिफ्टी परसेंट ही दिखाई है। इसके आगे तक और भी काफ़ी बड़ा मार्केट है। ये jamamasjid के जस्ट सामने जो पूरा मार्केट लगता है जहाँ पे जेंट्स के सबसे ज़्यादा कपड़े मिलते हैं, वो भी मैंने आपके साथ में शेयर किया हुआ है। अगर आपने वो व्लॉग नहीं देखा है मुझे कमेंट कर देना। jamamasjid के उस मार्केट में मैंने आपको फुलकारी वाले सूट्स दिखाए थे अगर आपको याद हो, और हैवी गोटा पट्टी वाले प्योर जॉर्जेट के सूट्स भी दिखाए थे। वहाँ पे इसकी बाकायदा होलसेल की शॉप्स हैं, मैंने पहली बार देखा, मुझे पता ही नहीं था आज तक।
खैर, वापस से अपने क्रॉकरी आइटम वाले भैया की शॉप पर मैं आ जाती हूँ। इन कप्स को कौन कौन <laughs> पहचानता है? जो लोग मेरे चैनल से पहले भी जुड़े हैं उनको डेफिनेटली पता होगा और उन्होंने परचेज़ भी किया है भैया के पास। तो यहाँ पे उन्होंने सिर्फ सैंपल के लिए रखा हुआ था, असली माल तो अंदर है। मैंने भैया को बोला अंदर से ला के पूरा ये यूनिक सा आइटम दिखाने के लिए। बेसिकली ये मेड इन इटली का सेट है। इसमें आपको सॉसर और ये जो कप्स हैं दोनों मिलेंगे। देन इस तरीके का आपको स्पून मिल जाएगा, सर्विंग स्पून है ये सूप्स और लिक्विड्स के लिए। इसका मटेरियल कुछ फाइबर प्लास्टिक सजा और प्राइस है मात्र फिफ्टी रुपीज़। और इसको रखने के लिए छोटू सी प्लेट इसके साथ में आपको दी जाएगी, ये भी प्लास्टिक में है। साथ ही साथ यहाँ पर आपको इस तरीके से क्रिस्टल के कछुए मिल जाएंगे जिनको कि काफ़ी लक्की माना जाता है। आप में से कौन-कौन रखता है और इसका क्या सिग्निफिकेंस है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इसके बाद आपको यहाँ पे नींबू निचोड़ने के लिए मिल जाएगा। इसको वन वर्ड में क्या बोलते हैं, स्क्वीज़र नहीं क्या बोलेंगे मुझे कमेंट करके बताना। ये बहुत ज़्यादा हैवी स्टील क्वालिटी में है, जितने भी आइटम मैं आपको दिखा रही हूँ। छोटे चमचे, ये जितना भी आप देख रहे हो, स्टील क्वालिटी बहुत मजबूत वाली है। देन बच्चों के लिए भी आपको इस तरीके से छोटे साइज़ के स्पून्स मिल जाएंगे, छोटे बच्चे छोटे स्पून। बस इतना याद रखना कि इनके शॉप पर कभी भी कुछ भी आता है। तो ये पूरा सेट मैं आपको दिखा रही हूँ। सॉसर पर भी प्रिंट है और जो कप्स हैं वो तो है ही सुंदर। ये मेड इन इटली का सेट रहेगा। प्राइस मैंने कोट कर दिया है, इसमें बार्गेनिंग आप करवा सकते हो, फिक्स्ड नहीं है इसका, स्पेशली मैं जो आपको बता रही हूँ। और भैया के पास में यहाँ पर फाइबर टॉवल्स का सेट मिल रहा है जो कि आप किचन में, बाथरूम में यूज़ कर सकते हो। नेक्स्ट जो भैया ने टॉवल मुझे दिखाया ये मल्टीपर्पज़ यूज़ है। अभी मैं इसको फ्रंट करके दिखाती हूँ, मैं ढूंढ रही थी इसके बारे में कहाँ लिखा हुआ है। ये भी फिफ्टी रुपीज़ का है। तो ये मैजिक टॉवल है बेसिकली, आप इसे घर में या अपने पर्सनल यूज़ के लिए भी यूज़ कर सकते हो, कार वगैरह क्लीन करने के लिए भी। बट ये ना पॉलीथीन से बाहर खोल के मैंने देखा नहीं, इसलिए मुझे ज़्यादा पता नहीं है कितना मैजिक करेगा या नहीं। इसके साथ साथ आपको भैया के पास में नॉन स्टिक के तवे और पैन्स वगैरह मिल जाएंगे। अब इनकी कितनी वारंटी है, क्या इसकी पॉलिश है, इसके बारे में मुझे नहीं पता, क्योंकि मैं मोस्टली ऐसी चीज़ें ब्रांड में ख़रीदना पसंद करती हूँ वारंटी गारंटी के साथ में। तो सामने कश्मीरी कलेक्शन वाले भैया को मैंने हेलो किया और उनके बिल्कुल सामने ये बच्चों का क्रॉकरी वाला शॉप है। मतलब अभी बच्चे बैठे हैं, वैसे यहाँ पे भैया बैठते हैं। तो याद रखना, रिक्शा जहाँ आपको उतारेगा तिराहा में, वहाँ पे ये थम्स अप वाला ब्लू कलर का बोर्ड है और उसके बिल्कुल सामने ही आपको ये कश्मीरी कलेक्शन वाले भैया मिल जाएंगे। अब जब तक समर्स हैं, सॉरी जब तक विंटर्स हैं, लाइक फेबररी तक में आपको इनका कलेक्शन देखने को मिलेगा, फिर ये यहाँ से चले जाते हैं। तो ये हमेशा नहीं रहते हैं। अगर किसी को भी परचेज़ करना हो भैया से, फरवरी से पहले पहले विज़िट करके परचेज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे भैया ने मुझे स्टॉल दिखाया कलमकारी का, बहुत ही प्यारा इसका फैब्रिक है और ये पूरा उन्होंने बताया कि हाथ का काम रहता है। तो प्राइस इसके मैंने कोट कर दिए हैं। कलर डिज़ाइन इसमें आपको काफ़ी अच्छे मिल जाएंगे। जिस वक्त मैं पहुंची थी ना, भैया ने लगाना शुरू ही किया था, तो बस हड़बड़ी में वो जो मुझे दिखा पा रहे हैं वही मैं आपको शो कर रही हूँ। ये फेरन है वूलन फैब्रिक में, प्राइस मैंने कोट कर दिया है और ये पूरा आपका सिला सिलाया रहेगा। ऊपर जो आप देख रहे हैं इसे हमारे यहाँ तो पोचू ही कहते हैं ना, तो ये बड़े साइज़ में भी है और छोटे बच्चों के साइज़ के भी मिल जाएंगे।
ये पूरा फ्रंट और बैक आपको हैवी एम्ब्रॉयडरी मिलेगा और दूसरा वाला जो आप देख रहे हो इसमें नेक में हैवी एम्ब्रॉयडरी रहेगी, हैवी टसल्स के साथ में। देन इसका शॉर्ट वीडियो मैंने आपके साथ में शेयर किया था कल ही। यहाँ पर जॉर्जेट की इस तरीके से फ्री साइज़ कुर्तीज़ मिल जाएंगी। और आप मुझे ये बताइएगा कमेंट करके, क्या इसे ऐसे ही ढीला ढाला पहना जाएगा? जो कुर्ते के कंधे की लाइन है वो हमारे कंधे के ऊपर नहीं आती एग्जैक्ट, है ना, थोड़ी नीचे ही रहती है। तो क्या इसे ऐसे ही पहना जाएगा या इसे अपने अकॉर्डिंग हमें जो है ऑल्टर या स्टिच करवाना पड़ेगा? कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, क्योंकि मुझे नहीं पता इसको कैसे पहना जाने वाला है। सो प्राइस मैंने कोट कर दिया। इसमें ना डिज़ाइन आपको काफ़ी अच्छे अच्छे मिल जाएंगे, डार्क कलर, लाइट कलर सब। और सबसे ज़्यादा जो मुझे आई कैचिंग लगा वो ये वाला पीस था, बिकॉज़ मुझे ये कलर कंट्रास्ट बहुत सुंदर लगता है। मैं इस पूरे रूप में ना एक ब्रासो की साड़ी इमेजिन कर रही थी, कितनी मस्त लगेगी ना कश्मीरी एम्ब्रॉयडरी में। कश्मीरी एम्ब्रॉयडरी ब्रासो पे नहीं हो सकता, आई मीन टू से ऐसा कुछ कलर कंट्रास्ट साड़ी पर हो तो बहुत गजब लगेगा। सो प्राइस के अकॉर्डिंग ये भी बहुत जेन्युइन है, क्योंकि ये वूलन में था। इससे पहले जो मैंने दिखाई वो जॉर्जेट भी थी। सामने भी इसमें आपको कलर डिज़ाइंस बहुत अलग अलग मिलेंगे। ये जो आपको रेड मैंने दिखाया है ये कोट है। अगर आपको भैया से मशीन वर्क वाला चाहिए वो भी मिलेगा, हैंड वर्क वाला चाहिए वो भी मिलेगा। भैया खुद बाकायदा बताते हैं कौन सा हैंड वर्क है, कौन सा मशीन वर्क है। देन कुछ इनके पास में आर्टिकल्स तिल्ला वर्क में भी होते हैं। तो ये सब कश्मीरी कलेक्शन आप दिल्ली में बैठे ले सकते हो। भैया के जस्ट बगल में भी थोड़ा सा आपको यहाँ पे घरेलू आइटम्स का कलेक्शन देखने को मिलेगा। ये आप मेरे हाथ में देख रहे हो, छोटू सी कढ़ाई, इसमें आप सब्जी गर्म कर लो, मैगी बना लो, पानी गर्म कर लो। देन यहाँ पे ऐसे जग्स मिल जाएंगे। रेट्स इनके काफ़ी जेन्युइन होते हैं, आ, आप जो भी लेना चाहो ले सकते हो, लेकिन हमेशा ऐसा सेम सामान नहीं मिलता, कभी भी कुछ भी आता रहता है। यहाँ पे रहेगा सारा घर का ही सामान। ये फिफ्टी रुपीज़ का स्पून था। एंड ये है fridge tray, one fifty rupees की दो इन्होंने बताई थी। फ्रिज में अगर एक्स्ट्रा स्पेस आप क्रिएट करना चाहते हो तो ले सकते हो। और देखिए ना तो कश्मीरी कलेक्शन वाले भी ऑनलाइन देते हैं और ना ये देते हैं, तो आपको मार्केट तो विज़िट करना पड़ेगा। जो भी आगे वीडियो में देता होगा ऑनलाइन मैं उनका जिक्र ज़रूर कर दूंगी, फ़िलहाल ये लोग ऑनलाइन नहीं देते। तो तिराहा पे ये थम्स अप का बोर्ड याद रखना, यहाँ से लेफ़्ट जाओगे तो आपको जितना भी सूट्स का, रेडी टू वेयर सूट्स का, मन्नू भैया, दासू कुर्ती वाले, जितने भी इन लोग के सूट वाले भी हैं वो सब लेफ़्ट में मिलेंगे। और राइट साइड में अब मैं आपको लेकर चल रही हूँ और दिखाती हूँ कि राइट साइड पर जाने में आपको क्या क्या मिलेगा। सबसे पहले यहाँ पर आपको नाइट सूट वाले अंकल की शॉप मिलेगी। फ़िलहाल विंटर्स है तो इनके पास में विंटर वाला नाइट सूट कलेक्शन है। जब समर्स आते हैं तो इनके पास में कॉटरी और कॉटरी <laughs> सॉरी कॉटन और हॉजरी मटेरियल मिलता है। तो ये देखो भाई, ये अब तक का सबसे बेस्ट नाइट सूट है जो मैंने ज़िंदगी में देखा है। प्राइस के अकॉर्डिंग चीज़ अच्छी है काफ़ी, क्योंकि ये पूरा लॉन्ग मैक्सी है। सामने आप फ्रंट पे देख सकते हो हैवी बटन्स हैं और इसमें हुडी भी लगा हुआ है और साथ में इसको मैचिंग आपको ट्राउज़र भी मिल रहा है। तो आई गेस जैसे जो लोग इस सीज़न में प्रेग्नेंट हैं या जिनके अभी नए नए बेबीज़ डिलीवर हुए हैं तो वो लोग भी इसे ईजिली वेयर कर सकते हैं। एजड लेडीज़, टीनेज कोई भी पहन सकता है, फ्री साइज़ है। और दूसरी तरफ यहाँ पर आपको छोटे बेबी गर्ल्स के लिए भी कुछ आर्टिकल्स मिल जाएंगे। लॉन्ग टी शर्ट चाहिए, कोट स्टाइल चाहिए, ऐसे लेसेस वाले चाहिए, बटन्स वाले, वो सब इनके पास में आपको मिल जाएंगे, ठीक है। तो ये अंकल की शॉप आपको थम्स अप वाले बोर्ड से राइट में जाकर मिलेगी पटरी पर। इसके बाद यहाँ पर आपको बहुत सारी शॉप्स मिलेंगी बिना बोर्ड की और यहाँ पर क्या है, सीजनल काम होता है। अभी विंटर्स है तो आपको इस तरीके की long dresses, one piece dresses, बच्चों के कपड़े ये सब देखने को मिलेंगे। ये दुकानें परमानेंट हैं, लेकिन यहाँ पर कभी भी कुछ भी कलेक्शन आता रहता है। तो ये सब लॉन्ग ड्रेसेस की सेल है। यहाँ पर एक रैक लगा हुआ था, इसमें सब ढाई सौ रुपये का है, कुछ भी आइटम आप यहाँ से ले सकते हो। मैंने आपको कई बार जिक्र किया हुआ है, इस लाइन में खदीजा हॉस्पिटल पड़ता है, तो आपको हॉस्पिटल नहीं जाना है, खदीजा हॉस्पिटल एक फेमस लोकेशन है, तो उसके बिल्कुल सामने की लेन में ये सारा आपको आर्टिकल मैं दिखा रही हूँ। और इसी साइड में जाने पर भी आपको यहाँ पे अफ़ान का एक परमानेंट स्टोर दिखेगा, अफ़ान ऐसे उस पर लिखा हुआ है। आगे लाइक इसमें आपको ओरिजिनल पाकिस्तानी सूट्स की काफ़ी सारी शॉप्स मिलेंगी, तो आपका अगर उतना बजट है भाई पाँच छः हज़ार वाला तो भी आप यहाँ पे विज़िट कर सकते हो। सो इस रैक में मैं आपको दिखा देती हूँ, काफ़ी अच्छे आर्टिकल्स हैं और ये सब कलेक्शन चेंज होता रहता है। जब समर्स आएंगी तो आपको यहाँ पे कुछ सूट्स, कुर्तीज़ ये सब देखने को मिलेगा। यहाँ पर भैया ने दूसरी जगह टेबल पे हंड्रेड रुपीज़ की सेल लगा रखी थी, तो इसमें छोटे बेबीज़ के लिए ज़्यादातर कपड़े हैं, वो भी गर्ल्स के। अभी बॉयज़ वाले आपको चाहिए तो मैं वीडियो में आगे आपको दिखा दूंगी। आप लोग कहते हो हमें लोकेशन नहीं मिलती, शॉप्स नहीं मिलती, तो इसीलिए आज थोड़ा सा मैंने और अच्छे से बता दिया है। अगर मेरे पास ड्रोन होता तो मैं <laughs> ड्रोन उड़ा उड़ा के एक दूसरे के ऊपर सारी शॉप्स आपको लोकेलिटी क्लियर कर देती। चलो वो भी दिन आएंगे। एंड भैया के पास में यहाँ पे सिक्स फिफ्टी से सेवन फिफ्टी रुपीज़ की रेंज में आपको कोट सेट्स और कुर्ती प्लाजो सेट भी मिल जाएंगे, जो कि ऑलरेडी मैं जब आपको लेफ़्ट वाली लेन दिखाती हूँ, जो कि मैंने पिछले दो वीडियोस में दिखा दी हैं, बहुत सारा रेडी टू वेयर कलेक्शन, तो वहाँ से तो आप घर बैठे भी ले सकते हो। जी शाहिदा वगैरह वो सब लेफ़्ट साइड में है और ये आज का ये पूरा आपको आगे मैं राइट साइड का कलेक्शन दिखा रही हूँ। तो ये खदीजा हॉस्पिटल लिखा हुआ है सामने, इसके बिल्कुल सामने वाली शॉप थी, ये देखो अंदर तक पूरी। तो खदीजा हॉस्पिटल के ही सामने आपको यहाँ पर बेबीज़ के लिए एक कलेक्शन मैं दिखाने जा रही हूँ। इनकी शॉप पर अच्छा रहता है काफ़ी। फ़िलहाल यहाँ पे जेंट्स के मतलब की भी कुछ वूलन शर्ट्स लगी हुई थी टू फिफ्टी रुपीज़ की रेंज में, जो रेड वाली आप देख रहे हो ये कॉटराइज है, बहुत अच्छा फैब्रिक था और एक आंटी ने मेरे देखते के साथ ही ले भी ली थी, तो अब इसको देखने का कोई फ़ायदा नहीं है। यहाँ पे भी बच्चों के परमानेंट हैं, बाकी बड़ों के कभी भी कुछ भी आ जाता है। नीचे गर्ल्स के लिए, कॉलेज गोइंग गर्ल्स के लिए, ऑफिस गोइंग गर्ल्स के लिए आपको पैंट्स और जेगिंग्स मिल जाएंगी। इसमें कई हैं जो अंदर फ़र वाली होती हैं और इसी मार्केट से मैंने दो फ़र वाली परचेज़ भी की थी, हालांकि वो शॉप दूसरी है लेकिन वो अभी तक इतनी अच्छी चल रही है। शुक्र है कि मैंने दो ले ली थी, एक धोती हूँ तो एक पहन लेती हूँ, फिर दूसरी भी सूख जाती है और उसी की वजह से मेरी पूरी सर्दियाँ कटी हैं। चाहे मैंने जनवरी में, दिसंबर में जो भी व्लॉगिंग की है भाई उसी को पहन के की है। उसका स्ट्रेच इतना अच्छा था, वो सिर्फ हंड्रेड रुपीज़ की है। I know वो कंटेनर वाला कलेक्शन है, you know foreign country वाला कंटेनर वाला <laughs> कलेक्शन जो मैं आपको बताती हूँ, बट it's so worth. कहीं से भी वो लूज़ नहीं है, कोई उसमें लिंट्स नहीं है। अब मैं भैया के पास दोबारा जब उस शॉप पर गई तो वो सब नहीं था, अब वहाँ पे नॉर्मल से ट्राउज़र्स थे। वेल, अच्छा, तो इन भैया के पास में देखो आपको कम बजट से लेकर के हैवी बजट तक में बच्चों के कपड़े मिल जाएंगे, जैसा जिसका रेंज। तो नीचे यहाँ पे साठ रुपए की सेल है। बेबी गर्ल्स का भी इसमें स्वेटर है, हुडी वाला। ये थोड़े आइटम कंटेनर वाले ही हैं। फिर मैं कहूँगी कंटेनर वाले का मतलब होता है <laughs> मुझे पता है कई लोग सोच रहे होंगे क्या कंटेनर लगा रखा है। देखो वेस्टर्न कंट्रीज़ में जो भी कपड़े यूज्ड होते हैं, ठीक है, सेकंड हैंड होते हैं, तो वो भर भर के इंडिया में आते हैं। सरोजनी नगर जाते हो ना, वहाँ पे पचास रुपये में कोट मिल रहे होते हैं, वो ऐसे ही नहीं मिल रहे होते, वो किसी फैक्ट्री से मैन्युफैक्चर होके नहीं आते, वो सब वेस्टर्न कंट्रीज़ का एक कह लो आप यूज्ड मटेरियल होता है। और उसमें भी हर चीज़ यूज्ड नहीं होती, कई चीज़ें फ्रेश भी होती हैं, लॉट का जिसको कहते हैं, तो सब मिला जुला होता है। और दिल्ली में सबसे ज़्यादा आप जगह जगह देखोगे, कहीं जैकेट्स मिल रही हैं, कहीं रेडियो पे कोई बेच रहा है, कुछ भी कहीं पे भी, तो वो सब वही कलेक्शन होता है। तो ये अभी जो मैंने आपको साठ रुपये वाले बच्चों के कपड़े दिखाए वो कंटेनर वाला कलेक्शन था, और ऊपर जो आप देख रहे हो ये सारा फ्रेश वाला कलेक्शन है। तो ये इस तरीके की टी शर्ट्स आपको यहाँ पे थ्री फिफ्टी फोर फिफ्टी में मिल जाएगी। अब आप कहोगे कि इतने में तो हमारे यहाँ ही मिल जाती हैं, तो ठीक है, कोई बात नहीं, ज़बरदस्ती थोड़ी है, ऐसी कोई बात नहीं है। आपको यहाँ पे साढ़े तीन सौ की एक टी शर्ट लेने के लिए नहीं आना। अगर आप यहाँ से सूट्स भी लेना चाहते हो, एक से बढ़कर एक फैब्रिक लेना चाहते हो, और ड्रेस मटेरियल्स के अलावा ज्वेलरी, खाना पीना कुछ भी ऐसा करना चाहते हो, हैंग आउट करना चाहते हो, तो इस मार्केट में आओ। तो यहाँ पे बड़े साइजेस की वुलन टी शर्ट्स के अलावा वुलन शर्ट्स भी मिल रही थी। ऊपर यहाँ पे बेबी गर्ल्स का बहुत ही क्यूट कलेक्शन आया हुआ है, ये देख सकते हो आप। ये पूरा ऑर्गेन्जा फैब्रिक से ना इसमें स्ट्रॉबेरी बनाई हुई है, बहुत ही क्यूट थी। इसमें आठ साल तक का साइज़ था भैया के पास में। और ये पूरी जो लाइन आप देख रहे हो ये है जैकेट्स की, और सेल है थ्री फिफ्टी रुपीज़ का। इसमें दस ग्यारह साल तक के बेबी गर्ल और बेबी बॉयज़ की जैकेट थी। दूसरी तरफ भैया ने फोर हंड्रेड रुपीज़ के बड़े साइजेस की जैकेट लगा रखी थी, लाइक हमारे और आपके जैसे। सो ये था सारा फोर हंड्रेड का कलेक्शन। तो प्राइजेस के अकॉर्डिंग चीज़ बढ़िया है, कुछ पसंद आए तो ले सकते हो। खदीजा के जस्ट ऑपोजिट में ये भैया की शॉप मिल जाएगी। यहाँ पर भी देखिए कोई बोर्ड नहीं है, बस ऐसे ही आपको चलते चलते पहचानना होगा। इस लेन में आगे आपको फुटवेयर की कम बजट की और थोड़े हैवी रेंज वाली दोनों में शॉप्स दिखाऊंगी। सबसे पहले जो शॉप है ये है वन फिफ्टी रुपीज़ की सेल में, और इनके पास ये हमेशा मिलेगा आपको, कभी नहीं ख़त्म होता। भैया के प्राइजेस भी ऐसे ही रहते हैं, चेक करो पैक करो, वही वाली चीज़ है। और यहाँ पर आपको बेबी गर्ल्स के लिए, बेबी बॉयज़ के लिए, दोनों के लिए कलेक्शन मिलेगा। सामने देखिए सारे तरीके के आपको बेबी बॉयज़ के शूज़ मिल रहे हैं, और दूसरी तरफ ऐसे ही इन्होंने पूरा बेबी गर्ल्स का कलेक्शन लगाया हुआ है। अगर आपको डिज़ाइनर वाली चाहिए, ब्राइडल वाली चाहिए तो बस वीडियो में बने रहो, आगे मैं आपको दिखाऊंगी। इस मार्केट में ऐसा कुछ नहीं है जो नहीं मिलता, अच्छे प्राइजेस, अच्छा कलेक्शन और बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं। तो इसी लाइन में ना जस्ट आपको एक जूस की दुकान मिलेगी, इनका जूस भी बहुत अच्छा होता है। यहाँ पे इसके जस्ट बगल में मिलती है एक शॉप, इनके पास में सब कुछ एक्सपोर्ट क्वालिटी का सामान आता है, फैब्रिक से लेकर के इस तरीके की दुलाई तक। दुलाई मतलब इसमें बहुत लाइट फाइबर है, जिसे आप बच्चों के नीचे बिछा सकते हो, आप खुद बिछा के बैठ सकते हो। तो ये देखो नीचे तक में भैया के पास ये सारा है सिला सिलाया। और इसके बाद भैया ने मुझे थोड़े बड़े साइज़ दिखाए। ये इतने बड़े नहीं है कि सिंगल बेड का दीवान हो, साइज़ थोड़ा सा छोटा है।
लेकिन दो बंदे इस पर आराम से बैठ सकते हैं। और ये पूरा सारा क्विल्टेड है, आप देख रहे होंगे। तो ये था सिर्फ टू फिफ्टी रुपीज़ का। सर्दियों में ही ऐसी चीज़ें आती हैं। ये देखो, एक था आपका राउंड शेप में, डिज़ाइन देखिए कितना प्यारा है और ये पूरा फ्रेश कलेक्शन है। अब ये भैया के पास में कभी कभी आता है, हमेशा नहीं आता, फिर मैं कह रही हूँ। और इनके पास में आए हुए थे कुशन कवर्स, जो ये आप वीडियो में देख रहे हैं ना, ये सिक्सटीन बाई सिक्सटीन का साइज़ है। अगर मैं नहीं बताऊंगी तो आपको पता नहीं चलेगा, बट ये जो मैं टच कर रही हूँ, फील कर रही हूँ, क्योंकि ये वेलवेट के थे, वेलवेट के कुशन्स कवर, और वो भी प्रिंट में टू फिफ्टी के फाइव, एक से सौ तक कहीं नहीं मिलते। और कहीं गलती से मिल भी जाए ना तो सेम नहीं होता, मतलब असॉर्टेड होते हैं सारे, बट ये सब सेम है। तो ऐसा धांसू कलेक्शन आपको इस मार्केट में देखने को मिलेगा। और ये है भाई खेस, वो भी डबल बेड की, ओनली सिक्स फिफ्टी रुपीज़। ये मैंने बाकायदा बहुत बड़े थान में से कटवा के इंदरलोक से भी लिया था और वो आज बड़े बुरे तरीके से काम भी आ रही है मेरे घर में, मतलब सर्दियों से उसने मुझे बचाया हुआ है, <laughs> वो कभी मैं बाद में बताऊंगी कैसे। अच्छा, इनकी शॉप पर आपको फैब्रिक, कट पीसेस, लेसेस ये सब भी मिल जाते हैं और कभी भी कुछ भी आता है। यहाँ पे ना सारा लॉट का आइटम रहता है, तो भैया भी यही कहते हैं हमें भी नहीं पता होता हमें अगली बार जाएंगे तो क्या मिलेगा, कभी भी कुछ भी आता है। लेसेस, कट पीसेस, फैब्रिक आपको हमेशा मिलेंगे यहाँ पे। और कुशन कवर्स का फैब्रिक चेंज होता रहता है, कभी भी कुछ भी आता है। वीडियो के एंड में भी मैं आपको कुशन्स दिखाऊंगी, तो कुशन्स और क्या कहते हैं उसे, बूस्टर्स कहते हैं ना, बूस्टर्स ही कहते हैं ना, हाँ बूस्टर, हाँ, तो वो भी दिखाऊंगी। अभी भैया के पास में फ़िलहाल एक सिंगल पीस आया हुआ था, ये चिनॉन का सूट है, पूरा सिला सिलाया, ओनली थाउजेंड रुपीज़। और ये अंगरखा स्टाइल में है, देख सकते हो आप। इसमें दुपट्टा भी था और बड़ा प्यारा डिज़ाइनर पीस था, ओनली थाउजेंड। अब आप ये मत कहना कि इनका नंबर नहीं दिया आपने, हमें ये सूट लेना है। भाई सेम चीज़ें यहाँ पे कभी दोबारा नहीं मिलती। ऐसे ही मैंने अपना वो हैवी मिरर और गोटे वाला सूट यहाँ से लिया था, साढ़े आठ सौ में सिला सिलाए। वो सिंगल पीस था, लकीली मिल गया तो ले डाला, अदरवाइज़ यहाँ पे रिपीट कुछ भी नहीं होता। भैया के पास ना जेगिंग्स आई हुई हैं टू हंड्रेड रुपीज़ की और इसमें कलर्स हैं इनके पास में। सो ये जो मैं दिखा रही हूँ ये पिंक कलर है। देन इनके पास में देखो इस तरीके की कॉटन जैकेट्स आई हुई हैं, बहुत ही क्यूट एम्ब्रॉयडरी के साथ में। सो ये पीच कलर वाली मैंने परचेज़ भी की है क्योंकि ये मेरा साइज़ भी नहीं है अभी, एक्चुअली ये स्मॉल साइज़ है, but I am trying my level best कि मैं स्मॉल में कभी हो जाऊंगी तो ज़रूर पहनूंगी क्योंकि वो काफ़ी सुंदर है। और ये हैवी लेसेस इस तरीके के सब आइटम मिलते हैं। इस बार भैया के पास में बूस्टर्स के कवर थे। अभी सेम ऐसा मैं आपको आगे वीडियो में क्वेश्चंस दिखाऊंगी, वैलेंटाइन डे स्पेशल। और ये बूस्टर के कवर हैं डेढ़ सौ के दो, और ये बड़ा वाला जो साइज़ होता है ना सबसे, उसका साइज़ था, मतलब उसमें चढ़ाने लायक ये कवर थे। ठीक है, ये भैया की शॉप ख़त्म हो गई है।
इनके थोड़ा सा दो कदम आगे आपको यहाँ पे बच्चों के कपड़ों की फिर से एक शॉप मिलेगी। पहले जो मैंने अभी आपको बच्चों के कपड़ों की दिखाई, ये उन्हीं की दूसरी शॉप है। और यहाँ पर आपको सारा लेटेस्ट और फैशनेबल कलेक्शन मिलेगा बच्चों का। इनकी शॉप के बाहर भी पूरा एक सेल लगा रहता है, कभी डेढ़ सौ कभी एक सौ साठ रुपये। तो जिस वक्त मैं पहुँची थी भैया ने वो वाला सेल खोला नहीं था, इसलिए मैं वो कवर नहीं कर पाई। अदरवाइज़ यहाँ पे कम रेंज में भी बेबी गर्ल्स के फ्रॉक्स और टी शर्ट्स, हुडीज़ काफ़ी अच्छी मिल जाती हैं। तो ऊपर तक में ये जो सेट था ये सबसे महंगा था, ट्वेल्व हंड्रेड, इलेवन हंड्रेड ऐसा उन्होंने मुझे कोट किया। बेबी गर्ल्स का अच्छा कलेक्शन लेकिन इस मार्केट में आपको मिलेगा। देन जूस वाली जो मैंने आपको शॉप दिखाई ना, बिल्कुल उसके सामने ही आपको फुटवेयर की शॉप मैं दिखा रही हूँ। और ये शॉप भी सेवन डेज़ ओपन रहती है। सबके प्राइजेस बताना पॉसिबल नहीं है, बट आप लोगों ने कमेंट भी किया था कि आद्या दरियागंज में फुटवेयर की अच्छी शॉप बताओ, तो हेयर it is. और हाँ, जिन लोगों ने अबाया की शॉपिंग के लिए बोला है, हालांकि मैं बहुत बार इस मार्केट में दिखा चुकी हूँ, बट अब नेक्स्ट जब भी जाऊँगी अबायाज भी आपके लिए कलेक्शन में कवर करूँगी, क्योंकि वो ऑनलाइन भी देते हैं भैया। तो यहाँ पे डिज़ाइंस आप देखते जाइए, एक से बढ़कर एक है। कॉन्टैक्ट नंबर भी इनका मैं आपके साथ में शेयर करूँगी, शॉप का कार्ड। तो ऑनलाइन वैसे नहीं देते भैया, आपका मन करे तो ट्राई कर लेना, बट कलेक्शन मुझे इनका बड़ा ही प्यारा लगा। ये देखो बो कितने स्टाइल से बनाया हुआ है, ये कपड़े का नहीं है, पूरा मेटल का बो बना हुआ है, पूरे हैवी पर्ल्स के साथ में, क्रिस्टल्स का काम है, डिज़ाइन कलर वैरायटी काफ़ी अच्छी है। आप लोग अच्छा आ, मतलब रिस्पांस दोगे तो शायद कभी भैया का दिल बदल जाए, वो ऑनलाइन भी देने लग जाए। जैसे मैंने दरियागंज के बाकी भाई लोगों को इतनी मुश्किल से कन्विंस किया है, जब उनको लगा कि हाँ भाई वीडियो देख के लोग आ रहे हैं, उनको कांटेक्ट कर रहे हैं, ऑनलाइन भी मंगवाना चाह रहे हैं, तब उनको इस चीज़ की हैबिट हुई कि हाँ भाई चलो हम भी पैक करके उसको पार्सल कर सकते हैं। ऐसे भी हम कस्टमर बना सकते हैं, बिकॉज़ पहले धासु सूट वाले आमिर भैया, कोई मुनीर भैया वगैरह कोई ऑनलाइन नहीं देता था, बट टचवुड अब वो लोग देने लगे हैं। आप मेरे कल के व्लॉग के कमेंट्स पढ़ सकते हो, इसी मार्केट का वो पार्ट टू था, तो उसमें जितने भी लोग मार्केट में विजिट करके आए हैं, शॉपिंग करके आए हैं, खुश होकर आए हैं। किसी किसी को तो भैया ने बैठा के लंच भी करवाया है। तो ऐसा नहीं है, सारे लोग सपोर्टिव हैं, वो आपको नाराज़ करके अपनी दुकान बंद थोड़ी ना करवाएंगे। और स्पेशली मेरे तक कंप्लेंट आ जाए ऐसा कोई भी शॉपकीपर नहीं चाहता। तो भैया की शॉप का आउटर लुक मैंने आपको दिखा दिया, इनकी शॉप भी सेवन डेज़ ओपन है। अब देखो फिर से वापस मैं वहीं आ गई हूँ थम्स अप के बोर्ड के पास में, और यहाँ पर ट्रांसफार्मर के बिल्कुल पास में पूरा आपको शनील का एक शॉप मिलेगा, शनील शॉप, ठीक है। ये शनैल नहीं है, ये शनील है। और यहाँ पे हंड्रेड रुपीज़ से स्टार्टिंग हो जाती है। बड़े से बड़ा कोई हैवी बड़ा मैक्सी होगा ना, लॉन्ग ड्रेस वगैरह, तो वो फाइव हंड्रेड का मिलेगा। बाकी ये बहुत ही बड़े बड़े साइजेस में, मतलब ट्रिपल एक्सल, फाइव एक्सल के भी साइजेस में यहाँ पर वेलवेट शनील के ट्राउज़र्स मिल रहे थे वन फिफ्टी रुपीज़ की रेंज में। तो रेंज मैंने यहाँ पे कोट कर दी है। आ, कुछ कोट्स वगैरह भी थे इनके पास में। और वापस से थम्स अप की जो मैंने दुकान दिखाई उसके बगल की फैब्रिक वाली शॉप मैं दिखा रही हूँ। जब मैं उतरी थी बिल्कुल तब ये शॉप नहीं लगी थी, अब ये लग चुकी थी। सो यहाँ पे वेलवेट का सा फैब्रिक मिल रहा था यार, बड़ा ही प्यारा और ख़ूबसूरत डिज़ाइनर।
प्राइस मैंने कोट कर दिया है। आगे ना इस मार्केट में अभी आपको बताऊंगी, बहुत अच्छे अच्छे फैब्रिक मिलते हैं डिज़ाइनर से। फैब्रिक की ज़्यादातर शॉप्स यहाँ पर नेपाली भाई लोग लगा। अभी इससे पहले जहाँ पर मैंने आपको वो दुलाई दिखाई ना, वो बिछाने के लिए क्विल्टेड वाली रजाई, तो वो भी नेपाली भाई लोगों की ही शॉप है, तो वो लोग यहाँ पे भी काम करते हैं।
आते हैं।
तो देखो फिर से मैं तिराहा दिखा रही हूँ, यहाँ पर राम भैया भी आ गए हैं। राम भैया यहीं आपको मिलेंगे बर्तनों वाली शॉप के बगल में, Pepsi, Coca Cola, Thums Up ऐसे ही लिखा रहेगा। तो राम भैया बहुत अच्छी मेहंदी लगवाते हैं, सॉरी लगाते हैं, किसी को लगानी हो तो। तो अब उसी थम्स अप वाले बोर्ड से मैं लेफ़्ट में जा रही हूँ, लेफ़्ट वाली गली में। इसमें आगे की जो सारी शॉप्स हैं मैं ऑलरेडी पिछले दो वीडियोस में दिखा चुकी हूँ। अगर आपने नहीं देखा तो मुझे कमेंट कर देना, मैं आपके साथ शेयर कर दूँगी। वन ग्राम गोल्ड ज्वेलरी और हैवी से हैवी डिज़ाइनर गरारे, शरारे, बनारसी सूट, फैब्रिक सब कुछ मैंने आपको दिखा दिया है। जो लोग नए हैं तो फिर देखो अब तो चैनल को सब्सक्राइब कर ही लो, नहीं तो नुकसान आपका है। मैं तो एक से बढ़कर एक चीज़ें दिखाई देती हूँ। आप लोग कमेंट करते हो, सेम चीज़ें मैं ऑलरेडी कब से वीडियो में डाल चुकी होती हूँ, लोकेशन, फ़ोन नंबर सबके साथ में, तो कर लेना, ठीक है। यहाँ पर भैया के पास में देखो कितने बढ़िया डिज़ाइनर फैब्रिक्स मिल रहे हैं। इसमें क्रेप भी था, इसमें मसलिन भी था, और इससे पहले जो मैंने दिखाया वो नेट का फैब्रिक था।
का।
फैब्रिक के जस्ट बगल में एक आपको बच्चों के कपड़े की शॉप मिलेगी। इनके पास ना बाहर बहुत अच्छे वैरायटी में आपको समर्स में तो इनर वेयर मिलते हैं जेंट्स के, और यहाँ पर इस बार थर्मल्स थे। पिछली बार मैंने इनसे थर्मल परचेज़ किया था मेंस वाला, और इस बार ये डीप you वाला लेडीज़ थर्मल लेकर आए हुए थे। जेंट्स वाले इनके पास ख़त्म हो चुके हैं और ये लेडीज़ वाला है। इसकी बेस्ट बात ये कि अंदर से भी ये फ़र वाला है। अगर आपने थर्मल्स देखे होंगे तो वो सिर्फ एक वूल की लेयर होती है, बट इसमें अगर आप ध्यान से देखोगे तो इसमें प्रॉपर फ़र है। आप जूम करके देख लो। और इसकी वार्मथ के बारे में मैं कुछ नहीं कह सकती, ये पहनने के बाद आपको कुछ पहनने की ज़रूरत ना पड़े। तो ये लेडीज़ वाला था इस बार, वो भी लिमिटेड स्टॉक, अब कब ख़त्म हो जाए मुझे नहीं पता। आगे यहाँ पर स्वेड का फैब्रिक मिल रहा है टू हंड्रेड रुपीज़ मीटर के हिसाब से। इसमें भी कलर सारे हैं, लाइट लाइट डार्क सारे हैं। और ना यहाँ पे एक और फैब्रिक की परमानेंट शॉप है बहुत अच्छी, वो ना मुझे कभी वीडियो बनाने नहीं देते, लेकिन उनके पास फैब्रिक बहुत अच्छा होता है। उनसे मैंने ब्लाउज़ के लिए फैब्रिक लिया हुआ है, आज तक नहीं सिलवाया, डर रही हूँ कि कहीं दे दूँ और कपड़ा ख़राब ना हो जाए। वो रखा हुआ है, लेकिन फैब्रिक की वो शॉप अच्छी है, अंकल मुझे कभी नहीं बनाने देते, भगा देते हैं। तो एनवी जूलर्स करके ना लेफ्ट हैंड साइड पे सबसे पहले सूट्स की जो शॉप आएगी, ये वो जिशान वाले भैया की ही है। इंदरलोक में भी ये शॉप लगाते हैं डिस्पेंसरी रोड पर, और यहाँ पर भी इनकी परमानेंट शॉप है। तो कल भी मैंने बोला था, आज भी सेम बात बोलूँगी, इंदरलोक में सूटों के लिए धक्के खाना बंद करो। अगर आप थोड़ा सा शांति से शॉपिंग करना चाहते हो, दरियागंज आके ही ये सब सेम कलेक्शन अच्छे प्राइजेस में ले सकते हो। ये देखिए प्योर क्रेप का सूट है, बॉटम भी इसकी प्योर में ही थी I guess, और डिज़ाइनर सारे सूट रहेंगे आपके। सेल प्राइस देखो क्या है यहाँ पे सिक्स फिफ्टी रुपीज़। आपको जो भी सूट लेना है अच्छे से चेक ज़रूर करना है, सौ में से एक डिफेक्टिव भी हो सकता है इस मार्केट में, क्योंकि लॉट के सूट्स आते हैं, सिंगल पीस सिंगल डिज़ाइन होते हैं, इसलिए सस्ते मिलते हैं। चांदनी चौक में सूट्स का रेट सौ दो सौ आपको ऊपर मिलेगा, क्योंकि वहाँ पे एक सूट की आप हंड्रेड कॉपीज़ ले सकते हो, वो सारे होलसेलर्स हैं। और यहाँ पर जो शॉपकीपर्स हैं वो सारे लॉट के सूट्स में काम करते हैं, इसीलिए आपको सस्ता सस्ता सिंगल सिंगल पीस मिल जाता है। सो यहाँ पे सेल प्राइस था सिक्स फिफ्टी का इस बार।
भैया का नंबर मैंने यहाँ पे शो कर दिया है। जिशान भैया के अलावा ये वाले भैया भी बैठते हैं, एनवी ज्वेलर्स नाम से भैया की शॉप होगी। और ये सिक्स फिफ्टी इस बार था, कभी भी कुछ भी प्राइस हो सकता है। मान लो आपको कल जाना है यहाँ पे, तो आप भैया को कॉल कर लेना कि भैया आज कितने रुपए वाले सूटों की सेल आपने लगाई हुई है, ऐसे पूछ लेना, ठीक है। <laughs> तो अदरवाइज़ अंदर भैया के पास साढ़े आठ सौ रुपये वाले सूट भी रहते हैं। अब अगली जो मैं शॉप दिखा रही हूँ, इन्हीं के पास से मैंने वो स्ट्रेचेबल वाली पैंट ली थी। ये भी कुछ कुछ वैसी थी बट थोड़ा डिसफिगर्ड मुझे लगी। ये सारे जो आप ट्राउज़र्स देख रहे हो सिर्फ हंड्रेड रुपीज़ की सेल में, बहुत हैवी कॉटराइज का ये आपका ट्राउज़र रहेगा। गर्ल्स और बॉयज़ दोनों पहन सकते हैं। और दूसरी तरफ अभी एंटर करते मैंने आपको इनके पास हंड्रेड रुपीज़ के कोट दिखा दिए। ऊपर जो आप देख रहे हो ये और भी ज़्यादा लॉन्ग लेंथ में है, मतलब पूरे आपके एंकल लेंथ नी लेंथ तक के कोट्स हैं थ्री हंड्रेड रुपीज़ की सेल में। अभी जब तक सर्दियां हैं तब तक ये सेल आपको यहाँ पे मिलेगा। और फिर से मैं बता रही हूँ थम्स अप के बोर्ड से अब मैं लेफ़्ट आ चुकी हूँ, राइट वाला जो है वो छोटा सा मार्केट मैंने मेन मेन कलेक्शन आपको दिखा दिया। तो यहाँ पे आपको एक बैग्स की शॉप मिलेगी जी शाहिदा से थोड़ा सा पहले ही। जी शाहिदा का मैंने कल आपको कलेक्शन दिखा दिया है ऑलरेडी। तो जी शाहिदा से दो तीन दुकानें पहले ही आपको एक छोटी सी शॉप मिलेगी बैग्स वाले भैया की। ये सीलमपुर में भी लगाते हैं, अंबेडकर पार्क के पास में, और इनके पास में बहुत अच्छे प्राइजेज़ और लेटेस्ट कलेक्शन होता है। भैया ऐसा बताते हैं कि इनके पास में मोस्टली फ़र्स्ट कॉपीज़ होती हैं। मुझे पर्सनली फ़र्स्ट कॉपीज़ की पहचान नहीं है, अगर आपको है तो बिल्कुल आप यहाँ पर आके परचेजिंग कर सकते हो, बार्गेनिंग भी भैया कर लेते हैं। सो एक से बढ़कर एक डिज़ाइनर बैग्स आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। अगर आपको हैवी पार्टी वेयर क्लचेस और पर्सेस चाहिए तो वो मैंने ऑलरेडी पार्ट वन और पार्ट टू में दिखा दिए थे आपको। तो इनके पास में अभी ये जो बैग दिखा रही हूँ ये हद से ज़्यादा बड़ा था, बहुत बड़ा, बहुत बड़ा, मतलब बहुत बड़ा, और अंदर काफ़ी ज़्यादा स्पेशियस था। इनकी शॉप से आप बिल्कुल सीधे आगे चले जाओ खजूर वाली मस्जिद तक, तो वहाँ पर आपको जो है यूनिक बैग्स कलेक्शन और पाकीज़ा पर्स दोनों की शॉप्स मिल जाएंगी थोड़ी आगे पीछे की डिस्टेंस पे। तो इन भैया का फेस जो जो पहचानता है बता देना। अभी बिल्कुल सीधा इस रोड पर मैं आई हूँ, ठीक है। और ये पिंक कलर की भैया की छोटी सी दुकान है बिना बोर्ड की। अब इसके बाद इनकी शॉप के सामने आपको मिलेंगे उबेश भैया सूट्स वाले। तो आ, मुझे अभी तक उनका रिस्पांस नहीं मिला है जिनका सूट यहाँ पर छूट गया था। मैम अगर आपको आपका साढ़े आठ सौ रुपये वाला सूट मिल गया था ब्लू कलर का गोटा पट्टी वाला, तो कमेंट करके बता दो, क्योंकि भैया ने मुझे यही बताया कि आप आके ले जा चुके हो। सो इनके पास में जो बाहर सेल रहता है कभी साढ़े सात सौ रहता है, कभी साढ़े आठ सौ रहता है। इस बार जो प्राइस था वो साढ़े आठ सौ था। ये भैया भी आपको इंदरलोक मार्केट में मिलेंगे डिस्पेंसरी वाली रोड पर। तो अंदर मैं शॉप में आ गई हूँ और यहाँ पर मैं आपको कलेक्शन दिखाना शुरू कर रही हूँ लेटेस्ट वाला। ज़्यादातर जो सूट्स मैं दिखा रही हूँ ये जॉर्जेट के फैब्रिक में हो और भैया ऑनलाइन नहीं देते, रियली <laughs> सॉरी। अगर आपको इनसे लेना है आप इंदरलोक जाइए या फिर इनकी शॉप पर विज़िट कीजिए।
एंड इनके पास में ना लहंगे भी होते हैं जो वो मुझे नहीं दिखाने देते। अब इसका रीज़न मुझे नहीं पता, ना वो मुझे प्राइस बताने देते हैं। तो आपको <laughs> लहंगे चाहिए हो, अंदर की बात है, इनकी शॉप पर चले जाना। अच्छे होते हैं हैवी फ्लेयर वाले। रेंज वगैरह मुझे कुछ नहीं पता, अगर ये आपका फ़ोन उठा लें बाय लक तो आप इनसे पूछ लेना और शॉप पे विज़िट करना। सो, यहाँ पे ये जितने भी सूट्स का मैं आपको कलेक्शन दिखा रही हूँ सब थाउजेंड का है। ये देखो हैवी जरकन वाला पीस आ गया। लाइट नहीं चाहिए, मतलब लाइट कलर नहीं चाहिए, डार्क कलर चाहिए तो वो भी मिल जाएंगे। जब मैं गई थी तो भैया के पास ना गरारे शरारे वाले कम थे, अदरवाइज़ इनके पास गरारे शरारे के बहुत कलेक्शन आपको मिलेंगे। ईद से पहले तो मिलेंगे ही डेफिनेटली। तो आपसे फिर से रिक्वेस्ट है कि आप चाहे एक पीस लो, सौ पीस लो, चेक अच्छे से ज़रूर करना है। और मेरी एक सब्सक्राइबर ने ही मुझे कहा था कि आद्या प्लीज़ अपने सब्सक्राइबर्स को मैसेज कन्वे करें कि प्लास्टिक का यूज़ कम से कम करें और अपने घर से अपना शॉपिंग बैग लेके निकलें, चाहे वो जूट का है या कपड़े का। तो बिल्कुल बात में उनकी बहुत ही ज़्यादा दम है। श्रद्धा गोयल जी, आपका मैसेज मैंने अपने ऑडियंस में कन्वे कर दिया है। आप लोग अगर जूट का मजबूत बैग लेके चलोगे ना तो वो चोरों को काटने में भी तकलीफ़ आएगी, उनकी नानी याद आ जाएगी। एक बैग जो सबसे ज़्यादा फेमस है सदर बाज़ार में मिलता है, ब्लैक कलर का, काफ़ी बड़ा सा, तो उसके बहुत अलग अलग साइजेस आते हैं और वो काफ़ी मजबूत होता है, उसमें कोई ब्लेड नहीं चला सकता। ऐसा बैग आप कैरी कीजिए अपने साथ में, ताकि आप जो भी ख़रीदो आप उस बैग में डाल लो। आप अगर बहुत सारी पन्नियाँ इकट्ठे कर लोगे ना तो या तो इधर उधर एक पन्नी रह जाएगी या फट के सामान गिर जाएगा, ऐसा कुछ हो सकता है। ठीक है, आपकी सेफ्टी के लिए कह रही हूँ। तो बेज भैया का कार्ड मैंने आपके साथ में शेयर कर दिया है। इनकी शॉप पर भी कोई बोर्ड नहीं है, जी शाहिदा के बिल्कुल सामने आपको इनकी शॉप मिलेगी और इनके बगल में एक सिटी केयर नाम से शॉप है। देन आगे मुझे रैंडमली एक मैट्स की शॉप दिखी। इनके पास में इतने प्यारे प्रिंट्स आए हुए हैं, देखिए सिर्फ हंड्रेड रुपीज़ में, और ये कभी भी दोबारा नहीं मिलता, यहाँ पे कभी भी कुछ भी आता है। I am telling you once again. So ये हंड्रेड रुपीज़ में है, पानी अच्छा सोखते हैं, ऊपर से जो है ना जैसे टॉवल वाला टेक्सचर नहीं होता ऐसा था। उसके डिज़ाइंस देखो आप, बच्चों के कमरों में बिछाने के लिए भी बहुत बढ़िया है। विश ये इंदरलोक में मिलता ना, भैया की तो चांदी हो जाती। बट यहाँ पे अंकल आराम से बैठे हुए हैं, खाली खाली मार्केट, क्योंकि इतनी भीड़ उस टाइम पर नहीं थी जब मैं गई थी यहाँ पे। ऊपर इनके पास में आपको बूस्टर्स मिल जाएंगे, तकिया, कुशन कवर सब कुछ मिल जाता है। इनसे मैंने कुशन्स भी परचेज़ किए हुए हैं, अच्छी क्वालिटी निकली थी। यहाँ जो आप देख रहे हो ब्लू कलर का, ये छः सौ रुपये के पाँच पिल्लोज़ का सेट है। ये वो पिल्लो नहीं है जो आप सर के नीचे लगाते हो, ये कुशन टाइप के पिल्लोज़ हैं। और इसके बाद में मुझे रैंडमली फिर से एक फैब्रिक की शॉप दिखी। यहाँ पे फैब्रिक्स की बहुत सारी शॉप से मैं फिर कह रही हूँ, सबने अपना बेस्ट पीस डिस्प्ले में लगा रखा होगा तो आपको आराम से मिल जाएगा। और इन भैया के पास में ना ये पलाची का पूरा दुपट्टा था, काफ़ी लंबा चौड़ा, और इसका आप डिज़ाइन देख सकते हो कितना प्रिटी लग रहा है, कश्मीरी एम्ब्रॉयडरी जैसा। तो ये रैंडमली मुझे दिख गया था, इनका कोई कार्ड वगैरह नहीं है। इनके आगे वाली शॉप का कार्ड मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। फैंसी लेडीज़ सूट्स के नाम से भैया की शॉप है। जिन्होंने भी यहाँ से ख़रीदारी की हो कमेंट करके ज़रूर बताना। इनका कलेक्शन बिल्कुल ऐसा था जैसे हारून भैया जी का होता है ना इंदरलोक में, ऐसा था। तो अंदर शॉप में भीड़ बहुत थी, ज़्यादा मैंने एक्सप्लोर नहीं किया, बाकी आप बोलोगे तो मैं करूँगी अगली बार।
इनसे जस्ट पास में आपको शॉप मिल जाएगी। इनके पास में पिलोज़ मिल रहे हैं हैवी टसल्स के साथ, और ये कुशन में भी है और पिलोज़ में भी है, दोनों वैरायटी है, मैं बता रही हूँ आपको। ये जो आप देख रहे हो ये सारे असॉर्टेड हैं 600 के पाँच, और ये टसल्स और कवर के साथ में है। ये कवर ना जिप वाला कवर नहीं है, इस कवर के अंदर ही पूरा जो है कुशन बनाया गया है। और ये जो आप देख रहे हो ब्लैक कलर में, ये 250 के दो आपको मिल जाएंगे सेम पीसेस। इनके पास जो मुझे सबसे क्यूट लगा वो हर्ट्स वाला था, अभी दिखाती हूँ। जैसे मैंने आपको वीडियो में स्टार्टिंग में बूस्टर्स के कवर दिखाए थे, उसके ही वो कुशन्स थे। तो डिज़ाइंस देखो पहले कितने प्यारे प्यारे हैं यहाँ पे। ये 250 के टू हैं जो मैं दिखा रही हूँ। तो ये भी लंबा आपका एक तकिया टाइप ही हो गया, काफ़ी बड़ा साइज़ है ये, शायद वीडियो में आपको छोटा लग रहा हो। तो ये भी तकिया जैसा ही है, पूरा हैवी टसल्स के साथ में। भैया का कॉन्टैक्ट नंबर मैंने मेंशन कर दिया है, इन केस आपको शॉप ना मिले तो आप कॉल करके जा सकते हो। और जो भी लोग 26 जनवरी को किसी भी मार्केट में जाने का प्लान कर रहे हैं, भाई वहाँ के किसी ना किसी शॉपकीपर का नंबर मैंने दिया होगा, आप कॉल करके जाना। और कल इंदरलोक लगेगा या नहीं ये कल जाकर ही पता चलेगा। सो ये भैया का कॉन्टैक्ट नंबर मैंने मेंशन कर दिया है। आज का ये फुल एंड फाइनल वीडियो था <laughs> DARYAGANJ MARKET का। आई होप आपको अब कोई दिक्कत नहीं आएगी शॉपिंग करने में। बहुत सारी शॉप्स मैंने ऑलरेडी दिखा दी हैं, तो अब आप विज़िट कीजिए और फिर मुझे बताइए कि आपका शॉपिंग एक्सपीरियंस कैसा रहा। कल इंदरलोक में क्या-क्या देखना है ये भी मुझे कमेंट करके बताना। Take care.